नाज़रीन आदाब। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के तालीमी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। आज के इस प्रोग्राम में एम ए उर्दू साल अव्वल के तलबा के लिए marsiye ke Ajzay Tarkeebi मौजू पर सबक़ पेश किया जाएगा। आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि मरसिए दो तरह के होते हैं, करबलाई मरसिए और शख्सी मरसिए। अज़ीज़ तलबा, आपने अनीस, दबीर, जोश और वहीद अख्तर के वाक़ करबला से मुताल्लिक़ मरसिए पढ़े होंगे। आज हम आपको बताएंगे कि मरसिए के कितने अज्जा होते हैं और वो क्या हैं। इश्क़ व मोहब्बत ने जिस तरह गज़ल को जन्म दिया, उसी तरह मरसिए ने भी मोहब्बत के दामन में परवरिश पाई। जुदाई चाहे आरिज़ी हो या अबदी, दिलसोज़ होती है और उन हस्तियों से अबदी जुदाई जो महबूब हों, उसकी दर्द अंगेज़ी नाकाबिले बर्दाश्त होती है। यही जुदाई रिसाई जज्बात उभारती है और ये जज्बात बिला तख़सीस मज़हब, जिन्स व अक़ीदा, मुल्क व क़ौम को खून के आंसू रुलाती है। ये आंसू तज़किये नफ्स के लिए भी अहमियत रखते हैं। मरसिया अरबी लफ्ज़ रिसा से माख़ूज़ है और रिसा रूह रिक़्क़त है। मरसिया अपने वसी और इस्तिलाही मायनों में इमाम हुसैन की वही दास्तान सदाक़त व शुजाअत, ईसार व हमीयत है जो करबला का उन्वान हुई। उर्दू शायरी में गज़ल के बाद मरसिए ही को अवाम में मकबूलियत हासिल रही। यही वो सिन्फ़ है जो अपने आगाज़ से आज तक ज़िंदा है और मुसलसिल तरक्की कर रही है। वाक़ करबला की याद हमेशा मनाई गई और आज भी लोग अपने अपने तरीक़े से इसकी याद मनाते हैं। कोई इसे मजहबी फ़रीज़ा समझकर अदा करते हैं तो कोई इस वाक़े की अहमियत व अज़मत के तहत इसकी याद मनाते हैं और किसी के लिए ये वाक़या ज़ुल्म व जब्र के ख़िलाफ़ आवाज़ व एहतजाज और इनक़िलाब की हैसियत रखता है। याद मनाने के इन्हीं तरीक़ों ने अज़ादारी और चंद दिन एक जगह जमा होकर वाक़ करबला के ज़िक्र करने को रिवाज दिया, जो आम सतह से शाही महल्लात तक यकसां तौर पर राइज रहा और हर सतह पर उसके इज़हार ने एक अलग शक्ल पाई।
कहीं अज़ा खाने, आशुर खाने और इमाम बाड़े बने और उनमें वाक़ करबला का ज़िक्र किया गया तो कहीं दहखानी औरतों ने जमा होकर रो रो कर दहे पड़े और इस वाक़े की याद ताज़ा की। अज़ादारी के इसी रिवाज के तहत मरसिया गोई की बुनियाद पड़ी। 1503 ईस्वी में अशरफ़ बियाबानी की नौसरहार से हमें मरसिए के इब्तिदाई नुक़ूश मिलते हैं। दक्कन में बुरहानुद्दीन जानम, मोहम्मद कुली क़ुतुब शाह, गवासी, वजही, शाही और मिर्ज़ा के नाम लिए जा सकते हैं। शिमाली हिंद में रोशन अली, फ़ज़ल अली फ़ज़ली, मिस्कीन, मुहिब और एक रंग के नाम क़ाबिल ज़िक्र हैं। चंद इब्तिदाई मरसिया निगारों के मरसियों से ये नमूने मुलाहिज़ा कीजिए। सब दुखा को अंत है, इस दुख के ताई अंत नहीं, फ़ातिमा के पूत बिन इस जग मने नई नूर कहीं। हुसैन का गम करो अजीज़ा, अंझू नैन से झरो अज़ीज़ा। करबला की सब ज़मी रंगी हुई, लहू भरे दुलदुल के नाला हाय हाय। मौत ने की अर्ज़ सरवर ज़ुलजनाह तैयार है, सर कटाने अब चलो रन में तुम्हारी बार है। तब कहा शहने सकीना सोई या होशियार है, लाओ मिले बेकस अब है जुदाई की घड़ी, मिलना है ये आखिरी कर ले मुझसे बैन, कल रोएगी लाडली करके हाय हुसैन। अभी आपने चंद इब्तिदाई मरसिया निगारों के मरसियों से नमूने मुलाहिज़ा किए। आपने गौर किया होगा कि इब्तिदा में मरसिए के लिए कोई हयत मखसूस नहीं थी। दो बैती, मुरब्बा, मुसल्लस और मुखम्मस के फॉर्म में भी मरसिए राइज रहे। मिर्ज़ा रफ़ी सौदा ने इसे मुसद्दस की हयत अता की। सौदा के हमसरों में ज़ाहक, मीर हसन, मीर खलीक और मुसफ़ी के नाम आते हैं। उर्दू में जब भी मरसिए का ज़िक्र आता है, मिर्ज़ा दबीर और मीर अनीस के नाम सफ़े ज़हन पर रोशन हो जाते हैं। ये वो शायर हैं जिन्होंने मरसिए को मेराज कमाल पर पहुंचाया, मरसिए के हुस्न और आदाब निगारी को संवारा और नए उसलूब से वाक़यात नज़्म किए। मरसिया जो सिर्फ़ बुका और बैन के लिए मखसूस था, उसे इल्मी और फ़न्नी एतबार से आरास्ता किया। अनीस ने अपने अहद के मरसियों का मेयार मुक़र्रर करते हुए कहा था, क़लम फ़िक्र से खींचूं जो किसी बज़्म का रंग, शमे तस्वीर पे गिरने लगे आ आ के पतंग, साफ़ हैरत ज़दा मानी हो तो बोहज़ाद हो दंग, खूं बरसता नज़र आए जो दिखा दूँ सफ़े जंग, रज़्म ऐसी हो कि दिल सबके फड़क जाएं अभी, बिजलियाँ तेग़ों की आँखों में चमक जाएं अभी।
रोज़मर्रा शुरफ़ा का हो सलासत हो वही, लब लहजा वही सारा हो मतानत हो वही, सामईन जल्द समझ लें जिसे सनत हो वही, यानी मौक़ा हो जहाँ जिसका इबारत हो वही। लफ्ज़ भी चुस्त हों मज़मून भी आली होवे, मरसिया दर्द की बातों से न खाली होवे। दौरे जदीद में जोश, आले रज़ा, जमील मज़हरी, नज्म आफंदी और डॉक्टर वहीद अख्तर ने मरसिए का मुक़ाम बुलंद किया और मरसिए को सिर्फ़ रोने रुलाने की सिन्फ़ से आगे बढ़ाकर फ़िक्र आगही के ज़ाविये अता किए। इस दौर में रिसाइयत पर इतना ज़ोर नहीं है जितना ज़ोर पैगाम हुसैन की अज़मत की वजाहत पर है। अब मरसिया रोने रुलाने की चीज़ नहीं रहा, बल्कि क़ल्ब नज़र और फ़िक्र अमल को हौसला व अज़्म बख्शने और जिहाद ज़िंदगानी में करबला की अता करदा शमशीर से काम लेने का नाम है। मिसाल के तौर पर हम जोश के मरसिए हुसैन और इनक़िलाब का ये बंद पेश कर सकते हैं। ये सुबह इनक़िलाब की जो आजकल है ज़ौ, ये जो मचल रही है सबा फट रही है पौ, ये जो चराग़ ज़ुल्म की थर्रा रही है लौ, दर पर्दा ये हुसैन के अनफास की है रौ, हक़ के छिड़े हुए हैं जो ये साज़ दोस्तों, ये भी उसी जरी की है आवाज़ दोस्तों। मरसिए में चूँकि वाक़िआत करबला की तफसील बयान होती है, मसलन जानिसारान इमाम हुसैन और ख़ानवादा हुसैन की सीरत व शख्सियत, किरदार, जज्बात, एहसासात, अइज़ा से रुखसत, मैदान कारज़ार में आमद, आलात हरब, जंग का मंज़र, घोड़ों की तेज़ी, नैज़ों और तलवारों की चमक दमक, फ़ुरात के किनारे पर यजीदियों के पहरे, प्यासों की शहादत और उनके ज़ख्मी लाशों पर बैनो बुका वगैरह। इन वाक़यात व बयानात में एक मंतिकी रब्त तसलसल क़ायम रखने के लिए मरसिए के आठ अज़ाए तरकीबी वज़ा किए गए जो ये हैं: चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजस, रज़्म, शहादत, बैन। मरसिए में चेहरा क़सीदे की तशबीब की तरह होता है। इसके लिए मौज़ू की क़ैद नहीं होती। शायर हम्द, नात, मनक़बत हज़रत अली और इमाम हुसैन के अलावा मक्के से सफ़र, सफ़र के पुरख़तर हालात, गर्मी का मौसम, सुबह का मंज़र बयान करता है या फिर अपनी शायराना अज़मत ख़ादिरुल कलामी और सना खान हुसैन होने पर फ़ख्र का इजहार करता है। अनीस के एक मरसिए का चेहरा मुलाहिज़ा कीजिए, जिसमें उन्होंने अपनी ख़ादिरुल कलामी और मद्दाह हुसैन होने पर फ़ख्र का इजहार किया है। नमक खाने तकल्लुम है फ़साहत मेरी, नातिक़ें बंद हैं सुन सुन के बलागत मेरी, रंग उड़ते हैं वो रंगी हैं इबारत मेरी, शोर जिसका है वो दरिया है तबीयत मेरी, उम्र गुज़री है इसी दश्त की सयाही में, पांचवी पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। एक ख़तरे को जो दूँ बस्त तो खुलजुम कर दूँ, बहर मवाज फ़साहत का तलातुम कर दूँ, माह को मेहर करूँ ज़र्रों को अंजुम कर दूँ, गुंग को माहिर अंदाज़ तकल्लुम कर दूँ। दर्द सर होता है बेरंग ना फरियाद करें, बुलबुलें मुझसे गुलिस्तां का सबक याद करें। मीर खलीक के एक मरसिए का चेहरा मुलाहिज़ा हो। अज़ीज़ होती है हर एक को उल्फ़त औलाद, नहीं किसी को गवारा अज़ियत औलाद, पिदर का माँ का है आराम राहत औलाद, जिगर में होती है नासूर फुरक़त औलाद। खुशी है बेटों की जब तक पिदर सलामत है, पिदर का छूटना बेटों से एक ख़ियामत है। सरापा एक तरह से अंसार हुसैनी का तारुफ़ होता है। इसमें किरदारों के जिस्म, ख़द-ख़ामत, रफ्तार गुफ्तार और अखलाक़ व किरदार का नक्शा पेश किया जाता है। मरसिया निगारों ने मरसियों में मुख्तलिफ़ किरदारों की उम्र और सिनो साल का लिहाज़ रखते हुए सरापा निगारी की है। सरापा बयान करते वक्त तशबीहात व इस्तिआरात से मदद ली जाती है और सनाए बदाए के ख़जाने लुटा दिए जाते हैं। मीर खलीक के एक मरसिए से सरापे का ये बंद देखिए, जिसमें इमाम हुसैन के भतीजे हज़रत क़ासिम का सरापा बयान हुआ है। थी क़ासिम नौशाह की अजब शान शहानी, कुछ बचपना कुछ आमदे अय्याम जवानी, सेहरा बंधा दस्तार पे शादी की नशानी, वो रात का जागा हुआ वो तशना दहानी, तलवार रखे कांधे पे वो फ़ौज को तकना, वो पहुँचे पे कंगने का सितारा सा चमकना।
मिर्ज़ा दबीर ने अपने एक मरसिए में हज़रत अब्बास का सरापा इस तरह पेश किया है। आईना कहा रुख को तो कुछ भी ना सना की, सन्नत वो सिकंदर की, ये सन्नत है खुदा की। वहाँ खाक पे सैखल, यहाँ कुदरत ने जिला की। ताले ने किस आईने को खूबी ये अता की। हर आईने में चेहरे इंसान नज़र आया, इस रुख में जमाले शहे मर्दा नज़र आया। करबला के किरदार जंग पर जाने के लिए अपने मुतालिकीन से रुखसत तलब करते हैं और अहले बैत उन्हें बचश्मे गिरियाँ मगर क़ुव्वत ईमानी के साथ रुखसत करते हैं, क्योंकि उन्हें यकीन है कि ये अब ज़िंदा वापस नहीं आएंगे। इस मौके पर विदा करने वाले अज़ीज़ों और प्यारों के जज्बात मोहब्बत और क़ुव्वत ईमानी के जो मुरक़े मरसियों में खींचे गए हैं वो पढ़ने के लायक हैं। यहाँ मरसिए के चंद बंद पेश किए जाते हैं जिसमें हज़रत इमाम हुसैन अपनी बहन और बेटी से रुखसत हो रहे हैं। रोते हुए हरम में गए क़िबले अनाम, तर थी लहू से लख्ते जिगर के ख़बा तमाम। रुख जर्द दिल में दर्द बदन सर्द तशना काम, ताक़त ना क़ल्ब में ना बदन में लहू का नाम। ये दर्द था बुका में के दिल टुकड़े होते थे, ये हाल था कि रोने पे दुश्मन भी रोते थे। प्यारे न थे हुसैन अलैहिस्सलाम के, लाई हरम सरा में बहन हाथ थाम के। थर्रा रहे थे पाँव शहे तशना काम के, सरदोश पर था ज़ैनबे आली मुक़ाम के। फरमाते थे बहन अली अकबर गुज़र गए, हम ऐसे सख्त जां थे कि अब तक ना मर गए। सर बारे दोश है हमें रुखसत करो बहन, अब अनक़रीब ख़ैमे इस्मत हैं तेग़ ज़न। मुर्दे पड़े हुए हैं अज़ीज़ों के बेकफ़न, पामाल होना लाशे फ़र्ज़ंद सफ़ शिकन। महजूब हम हैं क़ासिमे बेपर की रूह से, शर्मिंदगी ना हो अली अकबर की रूह से। देखा ये कह के बाली सकीना को यास से, लिपटी वो दौड़ कर शहे गर्दूं असास से। ताक़त न थी कलाम की हर चंद प्यास से, बोली वो तशना काम शहे हक़ शिनास से। क्या इस बला के बन से तहिया सफ़र का है, सदक़े गई बताओ इरादा किधर का है।
फरमाया शह ने हाँ सफ़र नागुज़ीर है, आओ गले लगो कि ये सोहबत अखीर है। अब आरज़ुए क़ुर्ब खुदाए ख़दीर है, तन्हा हैं हम सिपाहे मुखालिफ कसीर है। तय हो ये मरहला जो इआनत खुदा करे, जिसका ना कोई दोस्त हो बीबी वो क्या करे। मरसिए का चौथा जुज़ो आमद है। इसमें मरसिया गो मैदान जंग में किरदार की आमद को पेश करता है। आमद का ये मंज़र ज़्यादा तवील नहीं होता। ये बंद रुखसत और रजस से जुड़ा हुआ होता है। हुसैनी लश्कर में हज़रत अब्बास की शुजाअत मशहूर है। मीर अनीस अपने एक मरसिए में मैदानी जंग में हज़रत अब्बास की आमद को इस तरह पेश करते हैं। आमद है करबला के नयस्ता में शेर की, ड्योढ़ी से चल चुकी है सवारी दिलेर की। जासूस कह रहे हैं नहीं राह फेर की, गश आ गया है शह को ये है वजह देर की। खुशबू है दश्ते बादे बहारी क़रीब है, होशियार गाफिलो के सवारी क़रीब है। आता है वो जरी जो हज़ारों में फ़र्द है, शेरों का शेर आज़िमे दश्ते निबर्द है। दहशत से आफ़ताब का चेहरा भी ज़र्द है, बढ़कर परे से जो उसे रोके वो मर्द है। सरबर कोई हुआ नहीं इस ख़ानदान से, घर में इन्हीं के उतरी है तेग़ आसमान से। मरसिए का पांचवा जुज़ो रजस है। अरबों में रिवाज था कि जब दो हरीफ मैदानी जंग में आमने सामने होते तो अपना अपना तारुफ़ करवाते, अपने आबा अजदाद का ज़िक्र करके अपनी ख़ानदानी बहादुरी से वाकिफ़ करवाते और अपनी बहादुरी का सिक्का आदा के दिल पर बिठाते थे। इसी को इस्तिलाह में रजस कहते हैं। रजस के ये बंद मुलाहिज़ा कीजिए जिसमें इमाम हुसैन ने अपनी फजीलत और शरफ़ का इजहार किया है। मैं हूँ सरदार शबाबे चमन खुल्द बरी, मैं हूँ अंगुश्तरे पैगम्बरे ख़ातिम का नगी, मैं हूँ खालिक़ की कसम दोश मोहम्मद का मकी। मुझसे रोशन है फलक मुझसे मुनव्वर है ज़मीं, अभी नज़रों से नेहा नूर जो मेरा हो जाए, महफ़िल आलम इम्का में अंधेरा हो जाए। बख्शा है मुझको हक़ ने शहे ला फ़ता का ज़ोर, इस दस्ते मुर्तइश में है दस्ते खुदा का ज़ोर। है उंगलियों के बंद में खैबर कुशा का ज़ोर, पानी है मेरे ज़ोर के आगे हवा का ज़ोर।
उल्टूं फलक को यूँ जो हो क़स्द इनक़िलाब का, जिस तरह टूट जाता है साग़िर हुबाब का। आगे बढ़ूं जो तीर को चिल्ले में जोड़ के, भागें ख़ता शियार कमानों को छोड़ के। बेकार कर दूँ शेर का पंजा मरोड़ के, पटकूँ ज़मीन पर दर खैबर को तोड़ के। उल्टूँ तबक़ ज़मीन के यूँ झुक के ज़ीन से, जिस तरह झाड़ देते हैं गर्द आस्तीन से। रज़्म मरसिए का छठा और अहम हिस्सा है, जिसमें शायर मैदान जंग की तैयारी, फ़ौजों के साज़ो सामान, घोड़ों की बर्क़ रफ्तारी, तलवारों की चमक, नेज़ों की कड़क, सिपाहियों की बेजिगरी से लड़ाई, जान तोड़ मुकाबला वग़ैरह कैफियतों को बड़ी खूबी से बयान करता है, जिससे उसकी बुलंदी ख़याल और क़ुव्वत इज़हार का पता चलता है। मीर ज़मीर अपने एक मरसिए में इमाम हुसैन के भांजे और बीबी ज़ैनब के फ़र्ज़ंदों औन मोहम्मद की जंग को इस तरह पेश करते हैं। उनकी तलवार जो मैदान में चमक जाती थी, आँख खुर्शीद की दहशत से झपक जाती थी, वहाँ ज़मीं पाँव के नीचे से सरक जाती थी और अजल साथ ना दे सकती थी, थक जाती थी। शक्ल मुर्दे की सी उस फ़ौज में थी जिस तिसकी, मर्ग कहती थी कि जां कब्ज़ करूँ किस किस की। मीर अनीस के मरसिए के ये बंद देखिए, जिससे जंग की तस्वीर हूबहू सामने आ जाती है। अब्र ढालों का उठा, तेग़े दो पैकर चमकी, बर्ख़ छुपती है ये चमकी तो बराबर चमकी। सुबह पस्ती कभी कौंदी कभी सर पर चमकी, कभी अम्बोह के अंदर कभी बाहर चमकी। जिस तरफ आई वो नागन उसे डसते देखा, मेह सरों का सफ़े दुश्मन में बरसते देखा। कट गई तेग तले जब सफ़े दुश्मन आई, एक बैग फसले फिराखे सरो गर्दन आई। बिगड़ी इस तरह लड़ाई के ना कुछ बन आई, तेग क्या आई के उड़ती हुई नागन आई। गुल था भागो कि ये हंगाम ठहरने का नहीं, जहर इसका जो चढ़ेगा तो उतरने का नहीं। तीसरे फाक़े में ये जंग ये हमले ये जदाल, प्यास वो प्यास के नीलम थे सरासर लबे लाल। धूप वो धूप के सूखे हुए थे ताज़ा नहाल, लू वो लू जिसकी हरारत से पिघलते थे जबाल।
संग रेज़ों में तबोताब थी अंगारों की, सर पे या धूप थी या छाँव थी तलवारों की। मरसियों में शहादत का हिस्सा भी बड़ा जानदार होता है, क्योंकि इसी बयान पर बैन की शिद्दत का इन्हिसार होता है। इस हिस्से में फ़ौज हुसैनी के शहीदों की मैदान जंग में जुर्रत, बहादुरी और फ़न सिपाहगरी के कमालात बयान करते हुए ज़ख्मी होकर शहादत पाने का ज़िक्र किया जाता है। ये मरसिए का बड़ा ही दिलसोज़ हिस्सा होता है। हज़रत अली अकबर की शहादत पर इमाम हुसैन का हाल ज़ार और कैफ़ियत अनीस इस तरह बयान करते हैं। हज़रत ये कहते थे कि चला खल्क से पिसर, इतनी ज़ुबान हिली के खुदा हाफिज़ ए पिदर, हिचकी जो आई थाम लिया हाथ से जिगर, अंगड़ाई लेके रख दिया शह के क़दम पे सर, आबाद घर लुटा शहे वाला के सामने, बेटे का दम निकल गया बाबा के सामने। मरसिए का आखिरी जुज़ो बैन होता है, जिसमें शहादत के बाद लाश को ख़ेमे में लाने और अहले बैत के रंज अलम बैन बुका के जज्बात की अक्कासी की जाती है। यही दरअसल मरसिए का मकसद व मंशा होता है। बैन के ये बंद पेश किए जाते हैं, जिसमें इमाम हुसैन की बहन बीबी ज़ैनब अपने भाई इमाम हुसैन की शहादत के बाद फ़रियाद कर रही हैं। नैज़े के नीचे जाके पुकारी वो सोगवार, सैयद तेरी लहू भरी सूरत के मैं निसार, है है गले पे चल गई भैया छुरी की धार, भूले बहन को ए असदे हक़ के यादगार, सदक़े गई लुटा गए घर वादागाह में, जुम्बिश लबों को है अभी ज़िक्र इलाह में, भैया मैं अब कहाँ से तुम्हें लाऊं क्या करूं, क्या कह के अपने दिल को मैं समझाऊं क्या करूं, किसकी दुहाई दूं किसे चिल्लाऊं क्या करूं, बस्ती पराई है मैं किधर जाऊं क्या करूं, दुनिया तमाम उजड़ गई वीराना हो गया, बैठूं कहाँ के घर तो अज़ा खाना हो गया, गह दिल खिराश बैन थे गह यास का बयां, गह वाह हुसैन कहती थी रो रो के खस्ता जां, लेकर बलाएं शाह की करती थी ये फ़ुग़ां, भैया मिटा गए मेरे माँ बाप का नशा, ज़हरा की जान रूह अली आह क्या किया, उम्मत ने किस गुनाह पे तेरा सर जुदा किया।
मरसिए की मकबूलियत के असबाब में सबसे ज़्यादा अहमियत मजहबी जज्बात को हासिल रही है। इसी जज्बे की तस्कीन के लिए आला और अरफ़ा मरसिए लिखे गए। इन मरसियों में मज़हब का सहारा लेकर तहज़ीबी, जमालियाती, अखलाक़ी और अदबी क़दरों को भी मरसिए में शामिल कर लिया गया। मरसियों में रिश्तों की पासदारी को पेश करते हुए तहज़ीब के मुतनव्व अवामिल शऊरी और गैर शऊरी तौर पर शामिल हो गए हैं। मरसियों की मकबूलियत का अहम राज़ ये भी है कि इसमें नफ्सियात इंसानी का लिहाज़ रखा गया है। कायनात का मुतालिया मरसिए को वसअत अता करता है। सीरत व पैकर तराशी से मरसियों में जान पड़ गई है। अज़ीज़ तलबा, हमने MARSIYE ke Ajzay Tarkeebi, चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजस, रज़्म, शहादत और बैन से आपको वाकिफ़ करवाया और मुख्तलिफ़ मरसियों के बंद से मिसालें भी पेश की। इस मौजू पर मज़ीद मालूमात के लिए आप इन किताबों से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। मवाज़ेना अनीस दबीर, अल्लामा शिबली नुमानी। उर्दू मरसिए का इर्तिक़ा, मसीउज़्ज़मां, रूह अनीस, मसूद हुसैन रज़वी अदीब, अनीस शख्सियत और फ़न, डॉक्टर फ़ज़ल इमाम। उर्दू मरसिया और मिर्ज़ा दबीर, डॉक्टर काज़िम अली ख़ान। उर्दू मरसिया, प्रोफेसर शारिब रदुलवी। आपकी राय का हमें इंतज़ार रहेगा। हमारा पता है निज़ामत फासलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्चीबौली, हैदराबाद पाँच सिफ़र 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 तीन दो। आपकी कीमती राय का हमें इंतज़ार रहेगा। आइंदा प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। आदाब।